केंज सरकार द्वारा लाए गए करसी कानून के विरोध में कॉंग्रेस के नेताओं के समर्थन में किसानों ने टेक्टर मार्ष निकाला। इस दोरान डेली विभिन मार्गों से होती हुई जिला कलेक्टर कारले पोची और महा महीम राश्पति के राम ग्याबन सोबा। रेली परदर्शन में विधायक रविजोसी जुमा सोलंकी सचिन बिल्ला विजेल अख्मिसादो विधायक के दाटावर सहित सेक्डो कॉंग्रेस कारेकरता और नेता मुझूद थे। रेली में कलेक्टर अफिस का घेराव करने पहुचे कॉंग्रेस विधायकों को वेरिकेट से लगा कर रोका गया और धक्का मुक्य भी की गई जिसमें महीला विधायक जुमा सोलंकी और विजेल अख्मिसादो को हलकी चोटे आई हैं। इस दुरान किसान हिद में कॉंग्रेस विधायकों ने जिला परसासन के बाद आगामी दिनों में रूप लेकर तयार करके राज्यपाल निवास को घेरने की बाद भी कही है। कोई कड़ाके की ठीड़ने मेंना किसी ने आत्बत्या की किसी को टेक आया। लेकिस इस गुंगी बहरी सरकार को आवाज सबाय में नहीं आ रही है। इन सब को देखते हुए आधणी सुनिया जी राहूल जी कि आधेश पर आधणी कमलनाथी के आधेश पर प्रदेश के अंदर बलाकों में जिलाइट कोडर पर और प्रदेश पर किसान आंदोलन को सपोर्ट करने के लिए हम अपनी विपक्ष की व्यूमिका का निर्वान कर रहे हैं और किसानों के आवाज बनकर हम जगा जगा आंदोलन के माध्यम से आध तारिकों जिले के सभी बलाकों में हम लोग ने चांती पुर्वत कोविड का ध्यान रुपते हुए रैली निकाली धरना प्रदर्शिन किया और ग्यापन राश्पती के नाम सोपा आज जिले के विदायकंड अपने ब्रे समर्तों की साथ किसानों के साथ बहुत ही शांती पुर्वत जिला इंकोडर पर हम लोग प्रदर्शन करते हुए बड़ी भारी तादाद में किसान भी हमारे साथ थे रैली के रूप में डेक्टर के माध्यम से बहुत ती शांती प्रदर्शन करते हैं हम लोग आ रहे थे तो जगह जगह लोकल एग्मिस्टेशन ने हमको रोग लगाई हम महिला विदायकों को भी बहुत दक्के पड़े आदरी जुमा सुलंकी जी मुझे हमारे साथ और भी महिला थी काफी दक्के भी पड़े इस तरह का शांती जनता ने हमें चुनकर भेजा है और उस आवाज को वैसे तो हम लोगों ने समने देखा कि पिछले 2019 के मार्च में हमारी शुराज मामा की सरकार ने प्रजातंतर का गला घोटकर सोदे के बात्यम से सोदागरों की सरकार ये बनाई है उमीद तो हमें बहुत कम थी लेकिन लो लगा लगा के रोका गया जो कि प्रिजात अंतर में बहुत ठीक नहीं होने को चलते आपने चेतावनी भी दिये कि आगामी जब मार्च गया घ्राव क्या या कलेटेड के चेतावनी दिये बिल्कुल हमारे विदायक मौद है सचीन बिल्ला रवी जोशी जी जुमा सुलंकी जी मैं केदार भाई भी हमारे साथ थे सब लगों ने कहा क्योंकि हमारे यहां जो एक फेज वाइस जो बाटना चाहिए तक रशी रेंड वो सेकेंड फेज का किसी बलाकों में हो गया कही बलाकों में नहीं हुआ इसके साथ साथ जो 19 में जो फसने बरबाद हुई थी जिसक करोड रुपया 25 प्रतिश्यत बचा बटा है 75 प्रतिश्यत अभी भी बाकी है इन सब चीजों को लेके सारे विदैकों ने कलेक्टर मोदया से कहा कि इस पे साशन प्रसाशन जल्दी निर्णे ले अगर नहीं लेंगे तो फिर हमें अंदलन के रूप में आना पड़ेगा औ अजारों किसानों की संक्या को देखते हुए और सेख्डों 500 से अधिर टेक्टर कांग्रेस पालिटी के प्रदर्शन में शामिल हुए कलेक्टर आफिस का घेराव करा कलेक्टर खरगोन के माध्यम सर्कार को हम चेताना चाहते हैं और सरकार पदेश्कियों की देश्कियों क अरगोन में कलेक्टर आफिस के साथ साथ हम राज्यपाल के निवास को यह तेवीश तारिक को घेरने जा रहा है भोपाल के अंदर आप लोगों के माध्यम से सरकार को चेताना चाहते हैं कि अकर काले कानून तद्काल वापिस नहीं ले गए तो बड़ा घेराव की तैयारी हम लोग करने जा रहे हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले